15 से पहले काफी सारी चीज़े ने पटानी है मेरेको मुझे बिग बॉस 17 सीजन ओफर हो गया था एलविश आदव और फुक्रा इंसान के बीच नेगिटिव पियार को लेकर कॉंट्रोवर्सी हो गई थी थोड़े तैन पहले और मैंने इसे अपने प्रिविएस वीडियो में आपको बताया हुआ है कि दोनों की साइट से क्या रियक्शन आए थे उससे बेले गाइस वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर से सब्स्क्राइब कर दिया था इन शॉर्ट एलविश आदव ने कुछ टाइम पहले ये कहा था कि उनकी अगेंस 25 लैक रूपीज देकर कोई नेगेटिव पी आर करवा रहा है जिसके बाद उनके फैंस ने इसे फुक्रा इंसान से कनेक्ट कर दिया था फुक्रा इंसान ने इसके बाद डिरिकली एलविश आदव को टैग करते हुए ट्विटर पे ट्वीट किया था कि आप नाम ग्लेरिफाइ कर दो जिसके बाद Elvish आदव के reaction से कहीं न कहीं ये clear हो गया था कि वो फुक्रा इंसान के बारे में ही बात कर रहे हैं। इसके बाद जब मीडिया ने फुक्रा इंसान से इस पर reaction लिया था तब उन्होंने इसे completely deny कर दिया था। इसी पर recently मीडिया ने जब उनसे पूछा कि कॉंट्रवर्सी का क्या हुआ नेगेटिव पी आर का अभी कुछ नहीं हुआ ना इस पर उन्होंने रिप्लाइ किया जिसका कोई सर पैर ना हो वो बात। तो क्या फुक्रा इंसान बिग बोस 17 में जाने वाले हैं। पुक्रा इंसान ने अपने सेकंड चैनल के लेटेस्ट वीडियो में इस पर रिप्लाइ किया है कि बिग बॉस OTT खतम होने के एक दिन बाद ही उन्हें बिग बॉस 17 का ओफर आया था इस पर उनका क्या रिप्लाइ था आप उनसे खुछ सुन लिए। उन्होंने मुझे बोला कि एंटर करो फर्स डे से यहां अगर आप वाइल काट जाना चाहो तो चुल जाओ बडाइ वस लाइं ब्रो अभी बिग बॉस 17 इस नोट फर मी दो आई लवड प्लेइंग डाट गेम लवड इट लवड इट लवड इट लवड इट लवड इट तो कीर्ती महरा की साइट से भी 15 ओक्टोबर को हाइलाइट करते वे कुछ हिंट दिये गए हैं और 15 ओक्टोबर से बिग बॉस का सीजन 17 स्टार्ट होने वाला है और इस पर उन्होंने अपने डीसेंट व्लॉग में भी कुछ कहा है आप देखिए अपना अपना सोचना ची तो उनका न्यू सॉंग आने वाला है पार्थ के साथ और इसके बारे में उन्होंने अपनी इंस्टा स्टोरी पर इए फोटो शेयर किया था रफ जाने अपने इंस्टाग्राम पर ये स्टोरी शेयर की थी और लिखा था कुछ मज़िदार आने वाला है यूट्यूब पर इस पर आपका कोई उपीनिया है तो कॉमेंट करके ज़रू बताने हैं